स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बनाएँगे कुछ इस तरीके का ऑर्गेनाइज़र। अब आप कहेंगे ये सिंपल सा ऑर्गेनाइज़र है, मैंने आपको पहले भी सिखाया हुआ है, पर इसमें एक ख़ास ट्रिक मैंने यूज़ की है। इसे मैंने बहुत अच्छी स्टिफनेस के साथ बनाया। तो ना मैंने इसमें फॉर्म शीट यूज़ की है, ना मैंने राइस बैग यूज़ की है, सिर्फ कपड़े का यूज़ किया है, कोई लाइनिंग का भी यूज़ नहीं किया। और ये बहुत अच्छी स्टिफनेस के साथ बनता है। देखिए कितने अच्छे से इसका बेस देखिए कितना स्टिफ है, साइड से प्रॉपरली बहुत अच्छा बनता है ये, क्योंकि मैंने इसमें यूज़ की है एक नई ट्रिक। तो आगे वीडियो में बताऊंगी कि मैंने कौन सी नई ट्रिक इसमें यूज़ की है। और मैंने इसे सिर्फ कपड़े के दो पीसीस से बनाया है, कोई फॉर्म शीट नहीं, कोई लाइनिंग नहीं, कोई राइस बैग नहीं, सिर्फ कपड़े के दो पीसीस चाहिए इस तरीके से। इतना इजी है कि आपको आइडिया बहुत पसंद आएगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमें लेने हैं कपड़े के सिर्फ दो पीस, तो सिर्फ दो ही पीस लेने हैं हमें कपड़े के और ये हमारा ऑर्गेनाइज़र बन जाएगा। तो देखिए क्या करना है, दो पीसेज हैं, इसके मेज़रमेंट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं 43 इंच, और ये जो दूसरे लंबे वाला पीस है ये है 23 इंच और इसकी लंबाई है 30.5 इंच। तो बस ये दो ही पीसेस चाहिए। तो अब जॉइन कैसे करना है, दोनों का सेंटर पॉइंट लेना है, देखिए इस तरीके से, और इसे आपको रखना है इसके ऊपर और यहाँ पे लगानी है आपको सिलाई। तो ये हमने सिलाई लगा ली। अब आपको पलटते हुए यहाँ पे लगा लेना है ऊपर की तरफ टॉप स्टिच। उसके बाद यहाँ से 1.5 इंच पे आपको कट करके अलग कर लेना है। यहाँ पे हम ज़िप को इंसर्ट करेंगे। तो मैंने ज़िप ले ली इसके साइज़ साइज़ की, रनर को इंसर्ट किया हुआ है, आप चाहें तो बाद में भी डाल सकते हैं। और इस तरीके से रखना है और लंबाई में सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद आपको इसे दूसरी तरफ को पलटना है और पूरे पे टॉप स्टिच लगा लेना है। उसके बाद दूसरी तरफ वाला जो पीस हमने कट करके अलग किया था ऊपर की तरफ रखना है, सिलाई लगा लेनी है और सिलाई लगाने के बाद पलटते हुए आपको इसके ऊपर भी टॉप स्टिच लगा लेना है। तो ये हमारा ज़िप इसमें इंसर्ट हो जाएगी। तो ये हमारा रेडी हो गया। अब हम साइड से इसे बस सिलाई लगा लेते हैं। तो एक फोल्ड करना है, पकड़ना है, यहाँ पे फोल्ड कर लेना है, देखिए इस तरीके से, और यहाँ पे आपको सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद दूसरा फोल्ड करना है और यहाँ पे भी आपको सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद फिर इसे फोल्ड करना है, देखिए पकड़ना है और यहाँ पे सिलाई लगानी है पूरा लंबाई में। फिर सेम दूसरी तरफ से भी आपको इसी तरीके से पकड़ना है और यहाँ पे सिलाई लगानी है। उसके बाद ऊपर की तरफ से भी आपको ऐसे पकड़ना है और उस पर ऊपर सिलाई लगानी है। देखिए इस तरीके से मिलाते हुए अभी सिर्फ साइड साइड वाली सिलाई लगानी है, ये वाली, एक ये वाली और सेम इसके ऑपोजिट तरफ ये वाली, दोनों सिलाइयाँ लग गई। अब जो बच गई हमारी फ्रंट वाली, उस सिलाई को पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारा ऑर्गेनाइज़र बनके देखिए बिल्कुल रेडी हो गया है।
ये देखिए तो हमारा ऑर्गेनाइज़र बन गया बिल्कुल। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं और हम इसके लिए कार्डबोर्ड वाली पॉकेट्स बना लेते हैं। तो वो मैं आपको बता देती हूँ किस हिसाब से बनानी है। तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो कार्डबोर्ड लिया है, उसके मेज़रमेंट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और कार्डबोर्ड को आ, के लिए सिंपल सा एक थैला स्टिच किया हुआ है चारों तरफ़ से सिलाई लगा के, जिसमें हमारा कार्डबोर्ड आ जाए। और उसको मैंने कार्डबोर्ड को उस थैले के अंदर डाल दिया है। तो ये हमारा हो गया बेस के लिए। ये हमारा बेस में आ जाएगा। इससे हमारा बेस बिल्कुल स्टिफ रहेगा। अगर आपके पास एक लंबा कार्डबोर्ड नहीं है तो कार्डबोर्ड को ज्वाइन करके एक बड़ा कार्डबोर्ड बना सकते हैं। तो ये हो गया हमारा बेस। अब हमें इसके साइडों के लिए बनाना है। तो वो कैसे बनाना है देखिए, एक हमारे लगेगी पॉकेट यहाँ पे। तो मैंने कपड़ा लिया है, इसके मेज़रमेंट अभी आगे मैं बता देती हूँ आपको। और दो पीसेस लिए हैं मैंने साइड के लिए, एक यहाँ के लिए और एक पीस लिया है मैंने दूसरी तरफ़ के लिए। तो चलिए अब इसके मेज़रमेंट बता देती हूँ तीनों पीसेस के। 22.5 इंच 8.5 इंच और ये जो छोटे वाले दो पीसेस हैं, इनके मेज़रमेंट बिल्कुल सेम है 8.5 इंच 9.5 इंच। अब दोनों को आपको फिनिश करना है पहले साइडों से। तो तीनों पीसेस को इस तरीके से फोल्ड करते हुए दो दो तरफ़ से हम फिनिश कर लेंगे। तो ये हमारे पीसेस फिनिश हो गए। बस अब हम इसे अपने जो हमने ऑर्गेनाइज़र बनाया है उसके साथ हम अटैच कर लेंगे। तो इसे निकाल लेते हैं दो मिनट के लिए और एक पीस हम लगा लेंगे यहाँ आगे की तरफ़। तो इसमें हम बाद में कार्डबोर्ड डालेंगे तो ये हमारा ऑर्गेनाइज़र बिल्कुल स्टिफ और बिल्कुल अच्छा बनेगा। और ऊपर की तरफ़ से फोल्ड कर लेना है और नीचे की तरफ़ से भी फोल्ड कर लेना है। आप चाहें तो पिनअप लगा के भी कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से। तो दोनों तरफ़ से हम इसे पिनअप करते हुए लगा लेंगे, यहाँ पे और नीचे की तरफ़ भी। सिलाई लगा लीजिए। तो ये हमारी सिलाई लगी, पॉकेट बन गई। सेम ऐसे ही हम दोनों साइडों पे भी पॉकेट बना लेंगे। यहाँ पे रखेंगे और इस पे भी दो तरफ़ से सिलाई लगा लेंगे और बिल्कुल ऐसे ही इसके बिल्कुल सामने वाली साइड पे फोल्ड करते हुए ये देखिए मैंने पॉकेट्स को सिलाई लगा ली। तो इसमें हम डाल लेंगे कार्डबोर्ड। तो ये हमारा स्टिप सा बहुत अच्छा सा ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो जाएगा। तो ये पीसेस कट कर लिए मैंने कार्डबोर्ड के। जो गत्ता होता है नॉर्मल, जिसमें हम सामान वगैरह कुछ मंगाते हैं अमेज़ोन से, वैसे गत्ता होता है, ये नॉर्मल वही वाला कार्डबोर्ड है। उसमें से देखिए मैंने पीसेस कट कर लिए हैं इसके नाप के। तो तीनों को मैं इंसर्ट कर लूँगी तो बहुत अच्छा स्टिफ ही हमारा ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो जाएगा। तो ये मैंने डाल लिए तीनों और कार्डबोर्ड के पीसेस। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं, दूसरी तरफ को टर्न कर लीजिए देखिए।
और बीच में रख लेंगे हम सेंटर वाला। तो ये हमारा प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र देखिए बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसमें सब में कपड़े रख लेंगे। तो काफ़ी अच्छे बड़े साइज़ का बना है और बहुत सारे कपड़े आपके इसमें ऑर्गेनाइज हो जाएंगे। ये मैंने रख लिए सारे कपड़े और अभी हम इसे यहाँ से ज़िप लगा लेंगे। तो देखिए हमारा प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो कितनी जल्दी बन गया और बिल्कुल काफ़ी अच्छा स्टिफ बनता है। जो भी कपड़े रखेंगे बिल्कुल भी इसमें ख़राब नहीं होंगे। देखिए काफ़ी सारे कपड़े आपके देखिए इसमें स्टोर हो जाते हैं। होप आपको आज की वीडियो भी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.